ये देखिए दोस्तों, कितनी आसानी से एक से दो सेकंड में हमारा ग्रीन नेट आराम से खुल जाएगा और बंद भी हो जाएगा। तो इसे हम बहुत ही आसानी से एक से दो सेकंड में आराम से खोल सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक से दो सेकंड में खुलने और बंद हो सकने वाला ग्रीन नेट कैसे लगाएं, क्या तरीका है और क्या उसमें जुगाड़ करना है। मैंने जुगाड़ से इसे लगाया है। इससे पहले मेरा बांस से बांस पे बांस के सपोर्ट पे लगा हुआ ग्रीन नेट था, उसका वीडियो अपलोड है मेरे चैनल पे। तो अब मैंने उसे हटा के नया ग्रीन नेट लग, पूरा सेट बनवाया हुआ है। तो इस पर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि क्या जुगाड़ किया है मैंने। तो अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। तो दोस्तों यहाँ देखिए, ये लोहे के कुछ पाइप हैं जिन पे shadenet का फ्रेम बनाने, स्ट्रक्चर बनाने का काम चल रहा है। तो इसमें देखिए कुछ हुक्स लगाए जा रहे हैं जो कि हमारे छत पे जाम करेंगे हम इसे, और इसके सहारे पे हम ऊपर पाइप लगाएंगे और उसे इस, इसके ऊपर जाम करेंगे। तो इस प्रकार देखिए देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए वो फ्रेम हमारा खड़ा हो गया और इसमें हम ड्रिल मशीन की मदद से होल कर लेंगे। तो ये देखिए कारीगर हैं हमारे, ये होल कर रहे हैं और होल करके फिर इसमें काफ़ी अच्छे से नट बोल्ट के माध्यम से हम इसमें फास्टनर से इसे अच्छे से कस के जाम कर देंगे ताकि अगर तेज़ हवा चलती है तो ये हमारा जो स्ट्रक्चर है ये हिले नहीं, गिरे नहीं। दोस्तों अगर मैं पूरी वीडियो बनाता स्ट्रक्चर की तो बहुत लंबी हो जाती है, इसलिए मैंने आपको दिखाया ये। ये देखिए स्ट्रक्चर हमारा बन के तैयार है और पुराना जो हमारा बांस का फ्रेम था वो भी अभी लगा हुआ है। अब हम इसको स्ट्रक्चर पूरी तरह से तैयार होने के बाद खोल देंगे। तो इस प्रकार स्ट्रक्चर बन गया है। अब हम चलते हैं पर्दे की तरफ। तो दोस्तों मेरा जो पर्दा है ये 75% shadenet है, इसको मैंने ऑनलाइन मंगाया था। तो इसे मैं अपने छत की साइज़ के हिसाब से नाप के काट लूँगा और काट काटने के बाद इसमें मैं निवाड़ लगा के सिलवा लूँगा, जिससे कि इसकी मजबूती और अच्छी हो जाए और उसमें हम निवाड़ में रिंग डलवा लेंगे जिससे कि हम पर्दे को सरकाने के लायक बना सकें। तो आप अपने छत के अपने मेजरमेंट के हिसाब से पर्दे को जो चूज कीजिए। मेरा चूँकि 19 बाई करीब 27 से 28 फीट का वो ओपन करने वाला पर्दा है, जो सरकाने वाला एरिया है, तो उस हिसाब से मैं इसे बनवा रहा हूँ। तो इसे हम काट लेंगे, कटवा लेंगे, काट लेंगे और काटने के बाद इस पर हम निवाड़ लगा के अच्छे से सिलाई करा लेंगे, स्टिचिंग करा लेंगे, जिससे कि ये और मजबूत हो जाए। तो जहाँ ज्वाइंट है या फिर जहाँ आपका किनारे का छोर है वहाँ निवाड़ ज़रूर लगवा लें। बीच बीच में लगवाने की खास आवश्यकता नहीं है, पर ज्वाइंट पे और किनारे पे, किनारों पे निवाड़ लगवा के सिलवा लें, जिससे इसकी मजबूती और डबल हो जाएगी। तो इस प्रकार देखिए सिलाई हो रही है।
और निवाड़ दोस्तों बहुत ही आ, सस्ता आता है मार्केट से, आप लेके इसे आराम से सिलवा सकते हैं, बहुत महंगा नहीं है ये, करीब सात आठ रुपया मीटर के हिसाब से आता है।
अगर आप छुट्टी वहाँ से चले आए हो तो उसके बाद फिर पैसा बंद।
तो इसे आप अच्छे से सिलवा लें। और अब दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ आपको कि ये देखिए निवाड़ सिल जाने, सिलते समय ही ये देखिए जो छल्ले हैं, रिंग्स जिन्हें कह सकते हैं हम, जिसमें कि जिसकी मदद से हम पर्दे को सरकाने लायक बनाएंगे, तो इसे हम निवाड़ के बीच में ही रख के सिलवा ले रहे हैं, जिससे कि ये मजबूती और अच्छी बनी रहे, इसमें भी ये रिंग निकले नहीं इस पर्दे से। तो एक एक फुट की दूरी पे मैंने लगवा लिया है इसे। और अब दिखाता हूँ मैं आपको कि इसमें फंसाना कैसे। देखिए ये जे हुक हमने दो, जिस छोर पे हमें लगाना है, देखिए ऊपर से मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये मैंने इसमें फिक्स करा लिया है, जिसमें हम आ, अपना जो रस्सी है उसे लगाएंगे। एक, एक छोर ये है जिसमें हम इसमें रस्सी फंसा देंगे इस जे हुक में, और दूसरा छोर उस तरफ है जिसमें आ, हमने मैकेनिज्म लगाया हुआ है जिसे हम टाइट करने के हिसाब से बनाए हैं। अभी मैं उस छोर पे भी ले चल के आपको दिखाता हूँ। तो इसी प्रकार देखिए जो आ, इसका दूसरा सिरा है जहाँ पर्दा खुल के आएगा, तो उस सिरे को भी हमने सेम इसी तरीके से बनवाया हुआ है। उधर भी देखिए एक जे हुक लगा रखा है, मैं जूम करके दिखा रहा हूँ आपको। तो दोनों तरफ हमने जे हुक फिक्स करा रखा है जिसमें हम रस्सी को फंसा लेंगे। और उसके बाद हम जो इसका जहाँ से हम पर्दा खोलेंगे या फिर बंद करेंगे, उस हिस्से पे हमने जो जुगाड़ लगाया है वो दोस्तों इस प्रकार है कि उसमें हम नट बोल्ट की मदद से हमने उसमें जे हुक लगाया हुआ है जिसको हम टाइट कर सकते हैं और ढीला कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए ये दूसरा सिरा है, इसमें देखिए एक करीब छः इंच का नट बोल्ट है जिसमें मैंने जे हुक को वेल्डिंग करा लिया है। और वेल्डिंग करा के इसे हमने एक सपोर्ट के माध्यम से, आप जब भी कराइएगा तो जो मेन पाइप आपकी जा रही है उससे करीब करीब चार इंच ऊपर रखिएगा, क्योंकि जब हम तार डालते हैं या पाइप कोई भी डाल देंगे आप तो वो बीच की बीच में थोड़ा सा लट मतलब लोच मारता है, लटकता है, जिससे कि वो पाइप पाइप पर रगड़े नहीं, इसलिए चार इंच करीब ऊपर हमने करवा लिया। तो देखिए इस प्रकार हमने खुलने बंद होने वाला लायक नट बोल्ट लगवा लिया इसमें। और इसी नट बोल्ट में हम इस जे हुक में हम जो रस्सी है उसे फंसाएंगे। देखिए दो तरीके से आप पर्दे को लगा सकते हैं, एक पाइप में और दूसरा रस्सी में। पाइप वाला दोस्तों काफ़ी कॉस्टली पड़ जाता है, इसलिए मैं जो लोहे की रस्सी आती है उसकी मदद ले रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों ये छः इंच की छः एम एम की, सॉरी छः एम एम की लोहे का तार है, जो कि मुझे करीब पाँच पाँच सौ में मुझे बीस मीटर के आसपास मिल गया है, तो मैंने इसे ले लिया है। और इसी तार की मदद से हम पर्दे को लटकाएंगे। और इस तार को टाइट करने के लिए कुछ क्लिप्स हैं, ये देखिए बड़े आसानी से आपको मार्केट में करीब पंद्रह पंद्रह रुपये में एक एक मिल जाएंगे। तो इसे हम दोनों छोरों पे लगाएंगे। तो एक छोर में हम इसे इस प्रकार से देखिए टाइट कर लेंगे, अच्छे से टाइट कर लेंगे ताकि इसमें से निकले ना। आप प्लास पेचकस की मदद से इसे टाइट कर लीजिए और अच्छे से टाइट कर लेंगे हम। और टाइट करने के बाद इसे हम एक छोर पे जो जे हुक है, मैं दिखाता हूँ आपको, इस जे हुक में हम इसे फंसा लेंगे।
दोस्तों अब ये इसमें फंस जाएगा और दूसरी तरफ से हम टाइट करेंगे तो ये इसमें से निकलेगा नहीं। इस प्रकार देखिए जो दूसरा सिरा है, अब हम पर्दे में जो हमने रिंग्स डाली हैं उस रिंग्स को इस तार के, इस तार को उन रिंग्स के बीच में से निकाल लेंगे। तो इससे क्या होता है दोस्तों कि ये जो रिंग्स हैं इस तार पे आराम से सरकती रहेंगी, कहीं कोई रुकावट नहीं आएगी। तो इस प्रकार देखिए हमने सारे रिंग्स जो हैं इस तार की रिंग्स के बीच में से इस तार को निकाल लिया है। और निकालने के बाद एक बार हम आ, देख लेंगे कि तार कितना लंबा हमारा इस जे हुक पे आता है, मेजर कर लेंगे और मेजर करने के बाद फिर इसे हम क्लिप की मदद से टाइट कर लेंगे। तो मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए ये हमने नाप लिया है कि तार इतना आएगा। अब हम इस तार को निकाल के और इसमें क्लिप की मदद से इसे अच्छे से टाइट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने निकाल लिया और इसे देखिए क्लिप की मदद से हमने टाइट कर लिया है इस तार को। अब इसको हम फिर से उसमें फंसा लेंगे अपने जे हुक में, जिसमें कि हमने नट बोल्ट लगा रखा है, और इसे उस नट बोल्ट की मदद से अच्छे से टाइट कर, देखिए ये फंस गया है। अब इसको हम जितना टाइट करेंगे, इधर बोल्ट जितना टाइट करेंगे ये तार आगे से उतना टाइट होगा। ये बोल्ट है हमारा, देखिए हम इसे घुमा रहे हैं, तो जितना ज़्यादा हम इसे बोल्ट को घुमाएंगे, टाइट करेंगे, तार उतना ज़्यादा उसमें तनाव आएगा और तार टाइट होता जाएगा। सेम उसी प्रकार दोस्तों हम दूसरी तरफ भी वो जो तार है हमारा छः छः एम एम का, उस तार को हम सभी रिंग्स के मदद बीच में से निकाल लेंगे। तो दोनों तरफ से निकाल लेने के बाद हमारा पर्दा जो है दो इस तार के ऊपर सरकने लायक रेडी हो जाएगा। तो उसी तरह से हमने देखिए इस तरफ भी निकाल लिया है और निकालने के बाद इसे मेजर करके हम अच्छे से क्लिप से टाइट कर लेंगे और उसके बाद फिर हम जे हुक में लगाएंगे। ये देखिए हमने टाइट करके जे हुक में लगा दिया है। अब इसे हम देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इधर जो नट बोल्ट है, नट बोल्ट को हम कसेंगे। दोस्तों अगर मैं आ, वीडियो को पूरी तरह से अगर बनाने लग गया तो ये आधे घंटे से ऊपर का वीडियो जो है जो काफ़ी बोरिंग हो जाएगी। तो मैं आपको शॉर्ट में ही बता रहा हूँ सारी चीज़ें। देखिए इसे जितना हो सकता है उतना टाइट करेंगे हम, और जब जितना हम इसे टाइट करते जाएंगे, रस्सी जो एम एम छः एम एम की तार है हमारी लोहे की, इसमें तनाव आएगा और ये तनाव आके बिल्कुल जो लटक रहा है बीच में अभी वो ख़त्म हो जाएगा और पूरी तरह से ये हमारे सरकने के लिए जो हमारे रिंग्स हैं वो इस पर अच्छे से सरक सरकने लायक बन जाएंगी और हम किसी रस्सी की मदद से इसे सेकेंडों में खोल या बंद कर सकते हैं। तो किसी प्लास या रिंच की मदद से आप इसे अच्छे से कस लीजिए पूरे बोल्ट को, और जब पूरा बोल्ट कस जाएगा तो आपका तार काफ़ी टाइट हो जाएगा। तो दोस्तों तार लगाने में यही फ़ायदा है, पाइप आप कस नहीं सकते हैं, एक साइज़ का है और चूँकि उन्नीस फीट लंबा पाइप लगाएंगे तो बीच में वो डाउन हो जाता है। तार लगा देते हैं हम तो उसे अच्छे से कस के टाइट कर लेंगे। तो इसलिए मैं दोस्तों तार यूज कर रहा हूँ, अगर आप चाहें तो पाइप भी यूज कर सकते हैं।
अब इसी प्रकार दोस्तों हम दूसरी तरफ भी, जो दूसरी तरफ का हमारा बोल्ट है उसे भी टाइट कर लेंगे। और मैं आपको दिखाता हूँ अभी कि टाइट करने के बाद ये कैसा होता है। दूसरी तरफ भी हम देखिए रिंच की मदद से इसे टाइट कर रहे हैं और ये देखिए जो तार में अभी आपको लचीलापन दिख रहा है, ये टाइट करने के बाद लचीलापन खत्म हो जाएगा और तार बिल्कुल टाइट हो जाएगा, जिसमें पर्दे आराम से लटक के सरकते रहेंगे। हम एक रस्सी की मदद से पूरे पर्दे को आराम से खोल बंद सक, बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देखिए हमने जो पर्दे लगा लिए हैं, अब आखिरी कड़ी पे हम आते हैं कि इसे खोलने लायक बनाने के लिए हमें क्या जुगाड़ करना है। तो एक रस्सी आप ले लेंगे। तो रस्सी की लंबाई दोस्तों जितनी आपकी पर्दे की चौड़ाई है, जितनी लेंथ आपको खोलनी है उससे डबल होनी चाहिए। क्या होता है दोस्तों कि एक सिरे से हम रस्सी खींचते हैं जब इसको खोलने के लिए, तो दूसरे सिरे की रस्सी उतनी, मतलब आप ये समझ के चलिए कि अगर जैसे मैं आपको एग्जांपल बताऊं कि मेरा ये 19 फीट का करीब पर्दा है, तो करीब 46 फीट की मैंने रस्सी ली हुई है और उसके सेंटर से मैंने जो आखिरी रिंग है जिस तरफ हमें खोलना है उसको बांध दिया उस रिंग को। अब देखिए इधर की तरफ 19 फीट चौड़ाई है चूंकि, और 3 फीट करीब हम नीचे लटका देते हैं ताकि उसे हम पकड़ के आराम से खींच सकें। और सेम 19 फीट फिर वापस इधर की तरफ और उसको भी 3 फीट नीचे लटकाना है ताकि हम उसे पकड़ के पर्दे को वापस खोल सकें। तो इस प्रकार हमने करीब 46 फीट की रस्सी ली हुई है और दोनों तरफ से सेंटर से हमने आखिरी रिंग में उसे अच्छे से बांध दिया है ताकि हम किसी भी तरफ से खींचें तो पर्दा आराम से खुले और बंद हो जाए। और तीन फीट रस्सी उधर लटका दी और तीन फीट इधर। मैं आपको दूसरी तरफ दिखाऊं, ये देखिए ये रस्सी बांध दी है हमने और रस्सी बांधने के बाद ये देखिए लटकती हुई रस्सी आपको दूसरी तरफ जाती हुई दिख जाएगी। तो इसी प्रकार हमने दोनों तरफ का काम यही करना है कि रस्सी ले लेके लेके और दोनों तरफ हमने इसी तरह से बांध देनी है आखिरी रिंग में। और अब क्या है दोस्तों कि जो पर्दा हमें जिस तरफ एक तरफ फिक्स रखना होता है, तो जिस तरफ हमें फिक्स रखना है उस तरफ किसी रस्सी या तार की मदद से हम पर्दे को बांध देंगे ताकि इधर से पर्दा हवा चले या फिर किसी रीजन से पर्दा सरके नहीं दूसरी तरफ से। सिर्फ एक ही तरफ हमें सरकाना है, दोनों तरफ से नहीं सरकाना है। और जो आखिरी रिंग होती है यानी कि जिस तरफ से हमें पर्दे को फिक्स रखना है उस रिंग को भी हम बांध देंगे ताकि पर्दा हमारा आगे की तरफ ना सरक के जाए। दोनों तरफ ये करने के बाद अब पर्दा हमारा रेडी है खोलने के लिए। तो मैं आपको दिखाता हूँ पर्दा कैसे खुलेगा और बंद होगा। ये देखिए, आप देखिए सेकेंडों में पर्दा खुल रहा है इस रिंग्स की और रस्सी की मदद से। पर्दा देखिए इधर से हम खींच रहे हैं और पर्दा अब ऑटोमेटिक खुलता आ रहा है। कितना आसान है इस पर्दे को खोलना और बंद करना। अब देखिए हम इसे फिर वापस से खोलेंगे।
बहुत ही आसानी से ये पर्दा खुलता जाएगा और बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। अगर कोई सुझाव हो आपके पास तो कमेंट के माध्यम से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।